दोस्तों स्वागत है एक बार फिर से आप सभी के आपका अपने ही चैनल King Fantasy Tips में। इस वीडियो में न्यूजीलैंड वर्सेस इंडिया के बीच जो तीसरा टी ट्वेंटी I मुकाबला खेला जाएगा, जो कि आपको पता है पहला मुकाबला बारिश के चलते रद्द हुआ और दूसरा मुकाबला में पैंसठ रनों से मतलब कि बहुत ही बड़ी जीत इंडिया ने अर्जित की थी। और तीसरा मुकाबला ये खेला जाएगा जो कि सीरीज डिसाइडर मुकाबला होगा। अगर ये जीतती है तो इंडिया के पास सीरीज रहेगी, न्यूजीलैंड जीतती है तो न्यूजीलैंड इस मैच को मतलब इस सीरीज ड्रॉ होगा। चलिए इस वीडियो में बहुत सारी चीज़ें, इसमें dream11 team, कुछ स्टैट्स, इन्फॉर्मेशन, बहुत सारी चीज़ें आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ जो कि आपको बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव और बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग लगेगा। इसमें आपको जीएल और एसएल की जीएल और एसएल की कैप्टन, वाइस कैप्टन, साथ ही साथ आपको जीएल के चॉइसेज, जीएल के कैप्टन, वाइस कैप्टन, जीएल के प्लेयर्स, बहुत सारी चीज़ें आपको इसमें बताऊंगा। तो इस वीडियो में आप शुरू से अंत तक बने रहेगा। हम आपसे उम्मीद है कि आप इस वीडियो को शुरू से अंत तक देखेंगे। अगर इस वीडियो में एंटर किए है तो आपसे गुजारिश है कि आप इस वीडियो को शुरू से अंत तक देखिएगा। आपको यह वीडियो नहीं अच्छा लगे तो मैं लिख कर देता हूँ कि आपको ये वीडियो अच्छा लगेगा। चलिए आपको मैं बता दूं, ये वीडियो जो मुकाबला ये 22 नवंबर के मुकाबला होने को है। टाइम रहने वाली है बारह बज के बारह बजे, दोपहर बारह बजे मुकाबला होगा 22 तारीख को दोपहर बारह बजे। यानी कि ये मुकाबला वेन्यू रहने वाली है मैकलिन पार्क नाइपर, जो कि ये जो वेन्यू है, जो ओवरऑल न्यूजीलैंड की क्रिकेट की बात करें तो न्यूजीलैंड में यहाँ से सबसे ज़्यादा मोस्ट अफोर्डेबल, मतलब सबसे ज़्यादा इस पर अगर बैटिंग कर पाते हैं न्यूजीलैंड में, अगर सबसे ज़्यादा बैटिंग हो पाती है कोई पिच पे तो वही मैकलन मैकलन पार्क नाइपर में मुकाबला, जो कि नाइपर में मुकाबला बहुत ज़बरदस्त मुकाबला होने क्यों क्योंकि इस मुकाबले में मैं, मैं बता दूं कि केन विलियमसन इस मुकाबले के नहीं खेल रहे हो सकते हैं तो कैप्टन इस मैच का जो कि हो सकता है टीम सऊदी रह सकते हैं, कोई भी रह सकता है, लेकिन टीम सऊदी के ज़्यादातर चांसेस है कि टीम सऊदी इस टीम के कैप्टन रह सकते हैं न्यूजीलैंड की तरफ से। न्यूजीलैंड की तरफ से केन विलियमसन इस मैच को नहीं खेलेंगे, क्योंकि मैं आपको बता दूँ ये जो मुकाबला है बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा मज़ेदार, मैं बोल सकते हैं कि हाई स्कोरिंग मुकाबला होने को है, जो कि दोनों की तरफ से रन्स बनने वाले हैं, चाहे कोई भी दोनों में से कोई भी टीम हो रन्स बनाएंगे इस मुकाबले में। यहाँ से बात करें पिच रिपोर्ट की, तो pitch report one of the best batting track New Zealand country में सबसे अच्छा बैटिंग इस पिच पे होती है और इस पिच पे बहुत ही अच्छे तरीके से रन स्कोर करते हैं। यहाँ से डेफिनेटली एडवांटेज है बैट्समैन को इस, जो कि बहुत ही अच्छे तरीके से बहुत ही अच्छे तरीके से बैट पे बॉल आती है और साथ ही साथ बैट्समैन यहाँ पे अच्छा कर सकते हैं। अगर एक बार वो सेट हो जाए तो इस पर ज़्यादा रन स्कोर कर पाते हैं। और क्योंकि ये जो पिच डायरेक्टली मैंने बताया कि बहुत ही अच्छे तरीके से शॉर्ट बाउंड्रीज है, बाउंड्री छोटा है, तो यहाँ पे अच्छे तरीके से रन्स बैट्समैन स्कोर कर पाते हैं। और बॉलर्स को थोड़ा सा बहुत ज़्यादा मेहनत करनी पड़ती है बैट्समैन को रोकने के लिए। कोई अपना थोड़ा अपना तरीके से इन बैट्समैन को इन इस इन पिचेस पे आप रोक सकते हैं, क्योंकि वो आप टैलेंटेड बॉलर्स को एक साथ जा सकते हैं। आप एक्सपीरियंस के साथ जाइएगा तो आपको यहाँ पे बहुत ज़्यादा मिलने वाला है। तो परचेज आप स्पिन जो कि एक्सपीरियंस के साथ इस मैच में जाइएगा। यहाँ से बात करें बॉलर्स की, मैं बात करूँ यहाँ से जो कि स्टार्ट में स्विंग मिलेगा, सिम मिलेगा, जो कि छः ओवर में स्टार्ट के तीन ओवर मान सकते हैं, चार ओवर स्टार्ट के यहाँ पे क्रूशियल रहने वाले हैं, जो कि चार ओवर में अगर आप एक से दो विकेटें खो देते हैं तो यहाँ पे आप एक सौ सत्तर भी एक सौ सत्तर भी नहीं बना पाएंगे। अगर चार ओवर में आप एक भी विकेट नहीं खो पाते हैं तो एक सौ नब्बे, दो सौ, एक सौ अस्सी आप इतना का टारगेट रख कर चल सकते हैं। तो यहाँ पे मैं आपको बता दूं, यहाँ पे स्पिनर्स के लिए थोड़ा हेल्प है ही नहीं, no such help for spinners, क्योंकि बाउंड्री यहाँ पे छोट है, छोटा है। और साथ ही साथ यहाँ पे मैं बात करूँ तो क्योंकि जो बाउंड्री छोटा है तो यहाँ पे बहुत ज़्यादा दिक्कत स्पिनर्स को होने वाली है, क्योंकि बड़ा शॉट मारेंगे बैट्समैन, फंसाने की कोशिश करेंगे तो यहाँ पे बॉल्स बाउंड्री सीमा रेखा के पार चल जाएंगी, इसलिए यहाँ पे स्पिनर्स को थोड़ा सा हेल्प यहाँ पे है ही नहीं, अपने तरीके से विकेटें एल बी डब्ल्यू बॉल कर कर निकालनी पड़ेंगी। अब बात करेंगे टी ट्वेंटी इंटरनेशनल की, तो टी ट्वेंटी इंटरनेशनल यहाँ से कितने मुकाबले खेले गए हैं, चार मुकाबले टोटल इस पिच पे खेले गए हैं। और साथ साथ मैं बात करूँ बैटिंग फर्स्ट इस पिच पे दो दो बार पहले बैटिंग करते हुए जीते गए हैं और दो बार चेज करते हुए जीते गए हैं। और ओवरऑल बात करें तो इस पिच का एवरेज स्कोर एक सौ बेरासी है, तो आप समझ सकते हो वन एटी टू इस पिच का एवरेज स्कोर है। और हाईएस्ट स्कोर की बात करें तो हाईएस्ट स्कोर इंग्लैंड ने 241 बनाया है, जो कि इस पिच का बहुत ही तगड़ा स्कोर, जो कि 241 बहुत ही ज़्यादा रन हाई स्कोर आप देख सकते हैं। चार ही मैचेज में यहाँ पे एक 241 बन चुका है, मतलब कि बांग्लादेश ने अगर लोएस्ट भी बनाया है तो 141 बनाया है। जब चार मैचेज में इतना अच्छा रिकॉर्ड है तो आप समझ सकते हैं अगर ज़्यादा बड़े मैचेज होते तो ज़्यादा मतलब ज़्यादा मैचेज होते तो इस पिच का ज़्यादा अच्छा अच्छा रिकॉर्ड्स और भी बन सकता था, क्योंकि जो पिच है बैटिंग अच्छे तरीके से बैट पे आती है बॉल और उसके साथ साथ बाउंड्री भी छोटी है। यहाँ से बात करें स्कोरिंग पैटर्न की, तो स्कोरिंग पैटर्न 150 के नीचे एक बार जा चुकी है, 150 से 170 के बीच में एक भी बार नहीं गया। और ज़्यादा एरिया आपको दिखाई देगा 170 के ऊपर रन्स जाने के ज़्यादातर परसेंटेज यहाँ पे हैं। 170 से 190 के बीच में दो बार जा चुकी है, यहाँ से 190 के ऊपर एक बार जा चुकी है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि बहुत सारे चीज़ें यहाँ पे 170 से 190 के बीच में जाने के चांसेस, दोनों टीमें अगर अच्छा परफॉर्मेंस करती है तो 170 से 190 के बीच में रन्स जाएंगे, अगर स्टार्ट के छः ओवर में विकेट ना खोएंगे ज़्यादा तो। और और यहाँ पे अगर उससे भी ज़्यादा बेटर बैटिंग परफॉर्मेंस मिल सकती है तो यहाँ पे 190 के ऊपर भी रन जाने के ब्राइट चांसेस है। यहाँ पे टी ट्वेंटी डोमेस्टिक की बात करें तो टी ट्वेंटी डोमेस्टिक सोलह मुकाबले खेले गए हैं, जिसमें से पहले बैटिंग करते हुए ग्यारह मुकाबले को जीते गए हैं और पांच मैचेज चेज करते हुए जीते गए हैं। साथ साथ एवरेज स्कोर की बात करें तो इस पिच का एवरेज स्कोर एक सौ पचहत्तर, वो भी डोमेस्टिक मुकाबले में आप समझ सकते हैं एक सौ पचहत्तर डोमेस्टिक मुकाबले में तो जो पिच अगर कोई अगर वन साइडेड अगर एक भी बंदा चल जाता है तो यहाँ पे मैच जितवाने का हुनर रखता है अगर, तो वहाँ पे मैच को निकाल सकता है। यहाँ पे देख सकते हैं कि नॉर्दर्न डिस्ट्रिक्ट जो कि 230 रन हाईएस्ट स्कोर इस पिच पे आपको शो कर रहा होगा। लोएस्ट स्कोर की बात करें तो निन्यानवे रन यहाँ पे सेंट्रल डिस्ट्रिक्ट बहुत ही यहाँ से निन्यानवे रन लोएस्ट है और यहाँ पे हाईएस्ट देख सकते हैं 230, जो कि बहुत ही बड़ा होता है। जब डोमेस्टिक क्रिकेट में 230 और इंटरनेशनल क्रिकेट में 241, जो कि बहुत ही प्रेशर वाले मैच में 241 और वो भी इंग्लैंड ने ही स्कोर किया है। यहाँ पे देखिएगा कि चार मैचेज 150 के नीचे जा चुके हैं, 150 से 170 के बीच में चार बार जा चुके हैं, एक सौ सत्तर से एक सौ नब्बे के बीच में चार बार जा चुके हैं और एक सौ नब्बे के ऊपर एक बार। तो यहाँ पे अगर आप ऐसा कम ही देखिएगा पीछे जो जो कि इस रीजन में ज़्यादा रन्स रहेंगे। और यहाँ पे मैं पिच की बड़ाई बार बार क्यों करूँ, क्योंकि ज़्यादा मैचेज भी नहीं खेले गए हैं, हो सकता है जो पिच है हमें बैटिंग को बहुत ही अच्छा दिखाने को दिखाएगी। अब बात करें हम क्यों कौन कौन लोगों को अपने कौन कौन न्यूजीलैंड की तरफ से कौन कौन पिक्स पिक करने वाले हैं आपको इस वीडियो में। चलिए हम कंटिन्यू करते हैं। इस मैच के लिए मैं आपको बता दूं कि इस मैच के लिए मैं फिन एलन को इसलिए पिक कर रहा हूं। देखिए बहुत सारे लोग फिन एलन को नहीं पिक करेंगे, लेकिन इस मैच में मैं फिन एलन को पिक करने के पीछे का रीज़न ये है कि फिन एलन इस मैच के लिए, जो कि मैं जिस मैच की मैं बात कर रहा हूँ, यहाँ पे बाउंड्रीज भी बहुत ही ज़्यादा छोटी है और साथ साथ फिन एलन का होम ग्राउंड भी है, तो हो सकता है फिन एलन बहुत ही ज़्यादा रन स्कोर कर पाए। अगर ये चले, अगर इनका कोट भी लगता है, कट भी लगता है, कट लग कर भी जाता है तो बाउंड्री के पार जा सकता है। और साथ ही साथ यहाँ पे फिन एलन जो कि बहुत ही अच्छा परफॉर्मेंस इस पिच पे कर सकते हैं। अगर चलेंगे चलेंगे तो चांद तक नहीं तो बहुत ही ज़्यादा रन्स, मतलब कि अगर ये 10 से प्लस रन्स बना बना देंगे तो हमें उम्मीद है कि ये इस मैच में इस मैच में 50, 60, 70, 80 इतने रन स्कोर करने वाले हैं। इनसे उम्मीद हम इस मैच में रख सकते हैं। उसके बाद बात करें डेवन कॉनवे, डेवन कॉनवे अभी तक 2022 के दो टी ट्वेंटी में न्यूजीलैंड के लिए 2022 में सबसे अच्छा परफॉर्मेंस सबसे अच्छा performance T twenty performer Devon Conway है और डेवन कॉनवे को हम लोग पिक करके जाएंगे। बहुत ही अच्छा विकेट कीपर भी है और पिछले मुकाबले में इन्होंने 25 रन बना पाए, मतलब इनिंग को बिल्ड कर रहे थे और अच्छा शॉट मारने के चक्कर में ये आउट हो गए। यहाँ से बात करें मार्क चैपमन, देखिए मार्क चैपमन हमारे पास चॉइस नहीं, हम देखिए इस मैच के लिए मैं हीटर के साथ जा रहा हूँ। देखिए एक फिन एलन हीटर है, ये अच्छे तरीके से खेलते हैं। यहाँ पे मार्क चैपमन को हम लोग पिक नहीं करेंगे क्योंकि मार्क चैपमन यहाँ पे खेलने वाले हैं केन विलियमसन के प्लेस पे। तो हम लोग इस मैच के लिए हम लोग एक और हीटर यहाँ से ग्लेन फिलिप्स जैसे बल्लेबाज जो कि अगर इस पिचेज पे चलते हैं तो बहुत ही ज़्यादा रन्स बनाएंगे। अगर न्यूजीलैंड पहले बैटिंग करती है तो मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूं कि 200 प्लस रन स्कोर हो सकते हैं, क्योंकि बहुत न्यूजीलैंड भी हीटर्स के साथ खेल रही है, इंडिया भी बहुत ही बड़े बड़े हीटर्स के साथ खेल रही है, तो रन जाने के बहुत ज़्यादा ब्राइट चांसेस है कि 200 प्लस इस इस ये जो रन ये जो मैच है ये 150 से 160 के बीच में होगा या फिर 200 प्लस का ये मैच होने वाला है। तो ग्लेन फिलिप्स हमारी टीम में डेफिनेटली होंगे क्योंकि ये बहुत बड़े मैच के बड़े प्लेयर और बड़े परफॉर्मेंस करने के लिए ये जाने जाते हैं, छक्के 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 लगाने के लिए जाने जाते हैं। तो यहाँ से ग्लेन फिलिप्स हमारी टीम में डेफिनेटली होने वाले हैं। यहाँ से बात करें तो हम यहाँ से ना ही मैं डैरल मिचेल को पिक करूंगा, ना ही जिम्मी निसम, ना ही माइकल ब्रेसवेल, इन दोनों में से कोई भी खेले हम किसी के साथ नहीं पिक जाने वाले। यहाँ से हम लोग मैं बता दूं इस मैच के लिए मैं मिचेल सैंटनर को पिक करूंगा, जो कि अप द ऑर्डर बैटिंग भी थोड़ा सा ऊपर आके कर सकते हैं और चार के चार ओवर स्पेल भी डालते हैं और बहुत ज़्यादा इकोनॉमिकल रहते हैं और ऊपर से एक दो विकेटें मिल गई तो सोने पर सुहागा, मतलब कि मिचेल सैंटनर परफेक्ट चॉइस है। यहाँ से ना ही इनके चॉइस, ना ही इनके सामने जिम्मी निसम टिक पाएंगे, ना ही डैरल मिचेल, बहुत ही ज़्यादा परफेक्ट चॉइस यहाँ से मिचेल सैंटनर होने वाले हैं। फिर उसके बाद बात करें लॉकी फर्गूसन, लॉकी फर्गूसन इस मैच के लिए बहुत ज़्यादा परफेक्ट प्लेयर हैं क्योंकि दो विकेटें पिछले मुकाबले में इन्होंने चटकाई, तीन विकेटें टीम सऊदी ने चटकाई, दो विकेटें लॉकी फर्गूसन ने और साथ साथ एक विकेटें यहाँ से जो कि एक विकेटें यहाँ से जो देख सकते हैं इस सोढ़ी ने निकाला था। मतलब ओवरऑल बात करें तो परफॉर्मेंस की बात करें तो यहाँ से लॉकी फर्गूसन बहुत ही अच्छे फॉर्म में है और अच्छे विकेटें निकाल रहे हैं। उसके बाद बात करें तो इस सोढ़ी जो कि इस सोढ़ी को हम लोग इस मैच के लिए पिक नहीं करके जाने वाले हैं।
और यहाँ से बात करें, देखिए मैं फास्टर्स में एक लोग दो को पिक करके जाने वाला हूँ न्यूजीलैंड की तरफ से, एक तो लॉकी फर्गूसन होगा और एक यहाँ से हमारे पास इन, इन दोनों के फॉर्म जो कि बहुत ज़्यादा डिसकंटिन्यू और कंसिस्टेंसी नहीं रहा है, बहुत ही दिनों बाद ये मुकाबला इन दोनों में से जो भी खेले खेलेंगे। एडम मिलने पिछले मुकाबले में खेले थे जो कि बहुत पंद्रह मुकाबले बाद टीम यहाँ से न्यूजीलैंड टीम ने स्पेस दिया हुआ है टी ट्वेंटी में, तो यहाँ से ब्लेयर टिकनर और एडम मिलने दोनों में से कोई भी खेले हम इस मैच के लिए नहीं पिक करके जाने वाले। यहाँ से हम लोग बहुत ज़्यादा एक्सपीरियंस टीम सऊदी के साथ जाने वाले हैं। अब इंडिया की बात करें तो इंडिया की तरफ से हमारे पास तो बहुत ही परफेक्ट चॉइस ऋषभ पंत है। देखिए ऋषभ पंत ने बहुत ही इनिशियल स्टार्ट में आप देखिएगा कि बहुत ही अच्छे तरीके से अपने तरीके मतलब कि बहुत ज़्यादा बॉल मतलब स्ट्राइक रेट सौ के नीचे था और सौ के नीचे से आप ऋषभ पंत को पहली बार खेलते हुए देख रहे हैं। पिछले मुकाबले में देखा इन्होंने बहुत ज़्यादा गेंदें खेली और रन्स कम स्कोर किए और उसके साथ साथ इन्होंने मतलब ईशान किशन को ईशान किशन का इन्होंने हेल्प भी नहीं किया, इन्होंने रन्स ज़्यादा स्कोर भी नहीं किया। तो हम समझ सकते हैं कि यहाँ से ऋषभ पंत तो इस मैच में हम लोग ऋषभ पंत को एक्सपीरियंस के हिसाब से हम लोग जीएल में तो पिक करेंगे, लेकिन स्मॉल लीग के लिए हमारे पास ईशान किशन ऋषभ पंत से बेस्ट चॉइस लगते हैं। तो ईशान किशन भले ही एक्सपीरियंस नहीं है लेकिन परफेक्ट चॉइस है और परफेक्ट प्लेयर है। एवरेज भी देख सकते हैं, फिफ्टीज भी देख सकते हैं, रन्स भी देख सकते हैं। अड़तालीस मैचेज में सात सौ इकतालीस रन और यहाँ पे बीस मैचेज में पाँच सौ अस्सी रन। तो मतलब कि ओवरऑल बात करें तो ये परफेक्ट प्लेयर हैं, तो ईशान किशन हमारी टीम में डेफिनेटली होने वाले हैं। अब बात करें श्रेयस अय्यर की, तो श्रेयस अय्यर बहुत ही हिटर बहुत ही हिटर किस्म के मतलब कि प्लेयर है, मतलब कि जब भी ये परफॉर्मेंस इन, इनका बहुत ही अच्छा रहता है। पिछले मुकाबले में हिट विकेट आउट हो गए थे, रन इन्होंने बहुत ही अच्छा स्कोर किया था, तेरह रन बनाए थे और ये अच्छा परफॉर्मेंस कर ही रहे थे, बट हिट विकेट आउट हो गए तो अनफॉर्चुनेटली ये पिछले मुकाबले में आउट हो गए थे। बट ये जिन जब भी मौका इनको मिला है इन्होंने अच्छा परफॉर्मेंस किया है, चौंसठ की पारी हो या फिर चौबीस की पारी या फिर तेरह की, मतलब ऑलमोस्ट इन्होंने अच्छा परफॉर्मेंस दिया है। यहाँ से बात करें एक इनका इनका तो कंफर्म है कि आप अपनी टीम में डेफिनेटली लेंगे, या फिर जीएल हो एसएल हो कोई भी टीम हो आप डेफिनेटली सूर्य कुमार यादव को पिक करने वाले हैं। तो यहाँ से सूर्य कुमार यादव को डेफिनेटली हम लोग भी पिक करके जाएंगे, लेकिन यहाँ से मैं हार्दिक पांड्या को पिक नहीं करूँगा, क्योंकि अगर हार्दिक पांड्या अगर जब भी बॉलिंग करेंगे तभी हम अपनी टीम में कैप्टन वाइस कैप्टन भी बनाएंगे और टीम में सेलेक्ट भी करेंगे। जब ये बॉलिंग नहीं करेंगे, ये इन्होंने अपना बॉलिंग देखिए दीपक हुड्डा से करवाया और दीपक हुड्डा ने चार विकेट निकाले, तो दीपक हुड्डा का लगता है कि प्लेस यहाँ पे फिक्स हो जाएगा। तो संजू सैमसन हो सकता है अगर सूर्य कुमार ना खेले तो उनके जगह पे संजू सैमसन खेल सकते हैं। बट यहाँ पे देख सकते हैं कि हार्दिक पांड्या ने पिछले मुकाबले में बॉलिंग ना की तो सिर्फ तेरह रन बैट से स्कोर किए और एक ही ओवर एक भी ओवर नहीं फेंका इन्होंने। दीपक हुड्डा ने अच्छा बॉलिंग की और इनकंसिस्टेंट मतलब मैं बात करूँ तो अगर बैटिंग के साथ बॉलिंग करते हैं तो परफेक्ट लगते हैं हार्दिक पांड्या और हमें उन्हें पिक करके जा सकते हैं। और इनसे बड़े बड़े बैट्समैन हमारे इनके टीम में, इंडिया के टीम में हैं, तो हम लोग बैट्समैन के साथ जाएंगे। तो बॉलिंग को यहाँ से मैं बात करूँ तो दीपक हुड्डा ने बहुत ही अच्छे तरीके से पिछले मुकाबले में बॉलिंग किया और इनको बहुत ज़्यादा कॉन्फिडेंस हाई भी हुआ हुआ।
हाँ युवाओं और साथ साथ मैं बात करूँ तो बै, बैटिंग में अच्छा नहीं कर पा रहे हैं, लेकिन जो कॉन्फिडेंस पिछले मुकाबले में चार विकेट निकाल कर मिली है वो कॉन्फिडेंस हो सकता है बैटिंग में मदद करे और आप इन्हें जीएल में आप पिक कर सकते हैं, जो कि दीपक हुड्डा को जीएल में पिक कर सकते हैं। ग्रैंड लीग के चॉइस दीपक हुड्डा होने वाले हैं। अब बात करें यहाँ से हर्षल पटेल और वाशिंगटन सुंदर, इन दोनों में से कोई भी खेले, हम इन दोनों में से किसी को पिक नहीं करने वाले हैं। हमारे पास दो परफेक्ट बॉलर है, दो परफेक्ट चॉइस है, जो युजवेंद्र चहल और साथ ही साथ मैं इस मैच में भुवनेश्वर कुमार को पिक नहीं करूंगा। इस मैच में हम लोग युजवेंद्र चहल और साथ साथ अर्शदीप सिंह के साथ जाएंगे। अगर अर्शदीप सिंह और उमरान मलिक इन दोनों में से कोई भी खेले, हम इन दोनों में से किसी, अगर उमरान मलिक खेलते हैं तो इनको भी पिक करके जाने वाले हैं और अर्शदीप सिंह खेलते हैं तो इन्हें भी पिक करके हम डेफिनेटली इस मैच में जाएंगे। भले ही पिछले दो मुकाबले से एक भी विकेट नहीं निकाल पा रहे तो अर्शदीप सिंह को भी पिक करेंगे। और यहाँ से युजवेंद्र चहल की बात करें तो युजवेंद्र चहल को हम इस मैच के लिए पिक करेंगे, क्योंकि इस मैच में हम ना मतलब कि हमें उम्मीद नहीं है कि भुवनेश्वर कुमार से विकेट निकल सकते हैं, क्योंकि इस पिच पे रन्स जाने के डेफिनेटली बहुत ज़्यादा चांसेस, ब्राइट चांसेस है। अगर विकेट निकाल सकते हैं तो स्लोअर बॉलर युजवेंद्र चहल और यहाँ से अर्शदीप सिंह ही निकाल सकते हैं। तो हो सकता है कि अगर इन दोनों में से कोई भी खेले, हम लोग इन दोनों में से किसी को भी पिक करके जाने वाले हैं। पिछले मुकाबले में बहुत ही परफेक्ट हैट्रिक यहाँ से टीम सऊदी ने निकाली थी। चलिए हम लोग ड्रीम इलेवन कैप पे चलते हैं, वहीं पे टीम्स क्रिएट करते हैं। लेकिन उससे पहले अगर आपने अभी तक टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं किया तो टेलीग्राम चैनल का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन और कमेंट बॉक्स दोनों में दे दिया। आप लोग जल्दी से जाइए टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कीजिएगा, क्योंकि वहीं पे आपको हंड्रेड परसेंट फ्री ग्रैंड लीग और स्मॉल लीग्स की टीम्स मिलती है। तो जल्दी से जाइए, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया और कमेंट बॉक्स में भी लिंक दे दिया है। अब टीम्स की बात करें तो टीम्स में विकेट कीपर ऑप्शन में डेवन कॉनवे, फिन एलन, यहाँ से बात करें तो Surya Kumar Yadav, Shreyas Iyer, Glenn Phillips, Ishan Kishan, Mitchell Santner, Tim Southee, Yuzvendra Chahal, Lockie Ferguson, Arshdeep Singh. इनमें इनमें मैं कैप्टन वाइस कैप्टन की बात करें तो मेरा कैप्टन तो इस मैच के लिए ये होने वाला है। आपके चॉइसेस की बात करें तो आप किन्हें किन्हें लेकर जा सकते हैं। आपके पास Surya Kumar Yadav, Devon Conway, Finn Allen को भी इस मैच के लिए कैप्टन बना सकते हैं। यहाँ से मैंने कैप्टन वाइस कैप्टन, ये मेरा परफेक्ट चॉइस है, आप इन्हें इनके साथ जाएंगे तो जा सकते हैं, बट यहाँ पे आपके पास चॉइसेज चार चॉइसेज और है, आप इन चारों में से भी किसी को भी और कैप्टन वाइस कैप्टन बनाकर जा सकते हैं। बाकी जीएल के पिक्स की बात करें, जो कि जीएल के पिक्स में जीएल में कैप्टन वाइस कैप्टन किन के साथ जा सकते हैं, तो इस मैच के लिए लॉकी फर्गुसन, अर्शदीप सिंह, आप इन दोनों में से किसी को भी वाइस कैप्टन बनाइएगा, कैप्टन मत दीजिएगा। और बात करें तो यहाँ से हम लोग कैप्टन वाइस कैप्टन जीएल की, तो जीएल में इन इन जितने भी ऊपर चॉइसेज आपको दिखाई दे रहे हैं, इन चार इन छः लोगों को कैप्टन जरूर दीजिएगा। आप जीएल में तीन चार टीमें बनाते हैं तो चार टीमें प्लस बनाते हैं तो इन कैप्टन इन चारों इन जितने भी लोग हैं इन दोनों इनमें से कोई छः में से चलेगा ही चलेगा, और वो भी सत्तर इन चार छः में से तीन प्लस तीन लोग चलने वाले हैं और तीन लोग मिलके 200 प्लस रन्स बनाएंगे। मैं ये बताता हूँ, तीन लोग मिलकर 200 प्लस रन्स बनाने वाले हैं। और ये फाइनल टीम नहीं है, फाइनल टीम आपको टेलीग्राम चैनल पे ही मिलेगा, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, आप लोग जाइए। फाइनल टीम आपको 20 मिनट पहले मिलेगा, वही टेलीग्राम चैनल पे 100% फ्री ग्रैंड लीग और स्मॉल लीग्स दोनों के टीम्स आपको मिलेंगी। तो लिंक कमेंट बॉक्स में है, सबसे पहले कमेंट बॉक्स में जाइएगा तो सबसे ऊपर लिंक्स मिलेगा, उस लिंक पर क्लिक करके आप लोग टेलीग्राम चैनल में ज्वाइन हो सकते हैं। बाकी दोस्तों कैसा लगा वीडियो, इस वीडियो में अगर कुछ भी अच्छा लगा है तो इस वीडियो को लाइक कीजिएगा और ये वीडियो कैसा लगा आप कमेंट करके जरूर बताइएगा। और इस वीडियो में बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेशन जुटाई है, तो इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन भी दबाइएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।